आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं बहुत बिजी हूँ इसलिए मैं लेक्चर्स अभी नहीं ला पा रहा हूँ, बट मैं बहुत जल्द स्टेट सीरीज, बहुत जल्द क्या एक अक्टूबर से स्टेट सीरीज, राज्यों की सीरीज स्टार्ट करूंगा। तो मिलते हैं। और बहुत लोग मुझसे कह रहे हैं सर आखिरी मॉड्यूल अर्बनाइजेशन पूरा कर दीजिए, कल से मैं अर्बनाइजेशन शुरू कर दूंगा, ठीक है। लास्ट मॉड्यूल है ये, इग्नू के एग्जाम्स और बाकी यूनिवर्सिटीज के एग्जाम्स भी शुरू हो गए हैं। फिलहाल आज मोटिवेशन डे है तो हम बात करेंगे नींद की। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और मुझे काफ़ी ऐसी क्वेरीज भी आई है कि सर मैं सो नहीं पाता हूँ रात में। इनफैक्ट 60 टू 70% लोगों को sleeping disorders हैं, वो रात में सो नहीं पा रहे। बट पता है आप क्यों नहीं सो पा रहे? आप अपनी वजह से नहीं सो पा रहे। आपने हैबिट्स ऐसी बना ली है कि आप सो नहीं पा रहे हैं। अच्छी नींद के लिए 7 से 8 घंटे की नींद जरूरी है। हालांकि देखिए, इंसान 3 घंटे की नींद लेके भी स्वस्थ महसूस कर सकता है। आप कितना डीप सो रहे हैं ये बहुत मैटर करता है। लेकिन हो सकता है आप 10 घंटा नींद ले तब भी आपको सुस्ती लगे, लेकिन 7 से 8 घंटे तो आपको सोना ही चाहिए। माइंड रिलैक्स इतना तो करेंगे ही ना भाई। बैटरी को आप रिचार्ज करते हैं कि नहीं? जब आप फोन रिचार्ज में लगाते हैं तो उसमें आप कुछ नहीं करते हैं। तो ऐसे ही आपके साथ होता है, आपको अपना दिमाग को रिचार्ज करना पड़ता है। अगर आप सोएंगे नहीं, जो सोते नहीं हैं, जिनको प्रॉब्लम होती है, बहुत कोशिश करते नहीं सो पाते, उनको बीमारियां हो जाती हैं, डिप्रेशन होता है, कुछ गंभीर बीमारियां हो जाती हैं sleeping disorder से। तो sleeping is sleep is proper sleep is very very important. तो मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, बताऊंगा कि आप अच्छी नींद लेने के लिए क्या करें, और आप देखिएगा जो मैं आपको बताऊंगा आप इनमें से क्या क्या करते हैं। अगर आप ये कर रहे हैं तो अभी छोड़ दीजिए। अब वो क्या है इस लेक्चर में हम देखते हैं। Twitter पे और इंस्टा दोनों पे मैं आ गया हूं, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं। इंस्टा पे मैं स्टोरीज डालूंगा तो आप मुझसे मिल भी सकते हैं। चलो देखो, अगर हम sleeping disorders की बात करें तो बहुत लोगों को प्रॉब्लम है। sleeping disorders एक ना एक टाइम पे हर किसी को होता है, मुझे भी होता है कई बार। लेकिन अगर आपको बहुत ज्यादा हो रहा है, चलो महीने में या 2 महीने में 2-3 दिन आपको नींद नहीं आई तो अलग बात है, लेकिन आपको हद से ज्यादा हो रहा है, डेली हो रहा है, 4-4 5-5 बजे आप सो रहे हैं, देन इट्स अ प्रॉब्लम. तब आपको कुछ करना पड़ेगा। अब आप क्या कर सकते हैं, पहले आप देखिए आप क्या क्या करते हैं। इनमें से हम इसमें 4 में डिवाइड करेंगे। आप क्या कर सकते हैं अच्छी नींद लेने के लिए। सबसे पहले तो अपने बेडरूम को बढ़िया करिए। दूसरी चीज है अपने स्लीप शेड्यूल। हमारे दिमाग में इंटरनल क्लॉक होती है। आपने अक्सर देखा होगा कि अक्सर आप सोचते हैं कि कल मुझे 6 बजे उठना और आप उठ जाते हैं 6 बजे, अलार्म की जरूरत भी नहीं पड़ती, इंटरनल क्लॉक होती है। जिस इंसान की 5 बजे सोने की आदत पड़ जाएगी वो 5 ही बजे सोएगा, और जिस इंसान की 5 बजे उठने की आदत पड़ जाएगी अपने आप उसकी नींद, क्योंकि हमारे दिमाग में फिट है क्लॉक और ये चलती जा रही है।
तो सबसे पहले तो हमको अपना स्लीप शेड्यूल सही करना है, उसके बाद हमको एक ऐसा माहौल बनाना है जहां पे नींद अच्छी आए। दूसरा, आप सोने से पहले क्या कर रहे हैं, और चौथा, आपकी हैबिट्स क्या है। यही चार में सब कवर हो जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सोने से पहले की, आपकी हैबिट्स क्या हैं ये हम देखते हैं। बहुत लोगों को दोस्तों कैफीन, चाय, कॉफी, चॉकलेट ये सब लेने की आदत होती है। आज से ये बंद कर दो अगर आपको लेना, अगर आपको सोना है तो। लोग रात रात में जगते हैं, कॉफी पे कॉफी पिए जा रहे हैं। कॉफी अच्छी है, ऐसा नहीं, 80 टू 90% कॉफी इसीलिए एक जब लोगों को पढ़ना होता है, रात में काम करना होता है, तब कैफीन लेते हैं वो। लेकिन अगर आपको सोना है तो आप कैफीन मत लीजिए रात में, ये तो आपका शेड्यूल ही बिगड़ गया ना। आपको अपनी हैबिट्स को चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले तो आप कैफीन थोड़ा सा इससे दूर रहिए। अगर आप लगातार चाय कॉफी पीते रहेंगे तो ये फिर फायदा नहीं करेगा। बहुत लोग कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, टी सोडा, तो 2-3 घंटे पहले अगर आपको चाय पीना शाम को 5 बजे पी लीजिए। उसके बाद कोशिश करिए कि कैफीन से जितना हो सके दूर रहें, क्योंकि कैफीन जो है वो आपका जगने का पीरियड बढ़ा देता है। स्लीप डिप्रिवेशन हो सकता है कैफीन से, प्रॉब्लम क्रिएट करता है कैफीन। तो सबसे पहले तो थोड़ा सा कैफीन का इंटेक कम करें, जो आपकी चाय में होता है, जो कॉफी में होता है। बहुत लोगों को यह लगता है कि अल्कोहल, शराब पीने से या नशा करने से नींद आती है। ये जो शराब है ना, ये सबसे बड़ा कारण होता है कि आपको नींद नहीं आ रही है। लोग शराब पी लेते अच्छी नींद आ जाएगी, लेकिन ये आपकी, हो सकता है आपको आ भी जाए, लेकिन अल्टीमेटली ये लॉन्ग टर्म एक ऐसा प्रोसेस तैयार कर रहा है जो आपको कभी सोने नहीं देगा। अल्कोहल आपके ब्रेन को इफेक्ट करता है और आपकी जो स्लीप क्वालिटी है उसको कम करता जाता है। तो अल्कोहल तो सोने से पहले बिल्कुल, वैसे अल्कोहल लीजिए ही नहीं, सोने से पहले भी अल्कोहल मत लीजिए, क्योंकि ये स्लीप एपनिया को बढ़ाता है। जब नींद नहीं आती उसको स्लीप एपनिया कहते हैं ना, ये आपको नेगेटिवली इफेक्ट करता है। आप सोते कैसे हैं? आप एक बार सोए, फिर मेलाटोनिन प्रोडक्शन होता है, हार्मोन जो है वो, अगर हार्मोनल इंबैलेंस होता है ना, अगर आप नहीं सोते हैं तो नाइट टाइम में मेलाटोनिन प्रोडक्शन होता है, जिसकी वजह से आप सो जाते हैं। लेकिन ये हैम्पर कर देता है। अल्कोहल क्या होता है, मेलाटोनिन को ही हैम्पर कर देता है और बहुत दिक्कत होती है। उसके बाद खाना थोड़ा जल्दी खा लें और हैवी ना खाएं। रात को थोड़ा सा लाइट फूड रखें। अगर आप बहुत ज्यादा हेल्दी खाएंगे ना तो भी प्रॉब्लम होती है। तो कोशिश करें कि थोड़ा सा कम खाएं और जल्दी खाएं, एक शेड्यूल डेवलप करें। आप आठ नौ दस बजे, कुछ लोगों के ग्यारह बारह बजे खाना बन रहा है तो भैया कहां से नींद आएगी, शेड्यूल ही गड़बड़ है। तो अगर sleeping problems की आप देखो तो ये तो आपने ही क्रिएट किया है ना। आप मुझे बताइए कि आपके कितने बजे खाना बनता है। अब अगर आप इतना लेट खाना खा रहे हैं और हैवी खा रहे हैं तो आपको मुश्किल होगी सोने में, क्योंकि डाइजेशन में प्रॉब्लम होगी। बिग डिनर को डाइजेस्ट करने में टाइम लगता है, स्लीप डिसरप्शंस होंगे, डकारें आएंगी, फैटी एसिड्स बनेंगे, स्पाइसी फूड खाएंगे तो और बुरी और हालत खराब हो जाएगी। तो इसीलिए लाइट खाएं और हेल्दी खाएं, स्मोक ना करें। बिल्कुल मैंने बताया ना, ये स्मोक हो गया, टोबैको हो गया, अल्कोहल हो गया, कैफीन हो गया, इन सबको दूर रख कर दें। आपको लगता होगा कि शराब पीने से बड़ा, ऐसा कुछ नहीं है। अभी मैंने आपको बताया स्मोकिंग की वजह से बहुत सारे sleeping problems होते हैं। तो ये सबसे पहले तो आपको ये सारी हैबिट्स को कंट्रोल करना होगा, ठीक है। जब आप कंट्रोल नहीं करेंगे तो कैसे होगा। अब हम बात करते हैं, ये तो थोड़ी सी हैबिट्स की हमने बात कर ली कि आपको क्या-क्या हैबिट्स, अ, मतलब करनी चाहिए। अब हम थोड़ा सा दोस्तों बात करते हैं कि आप कैसे सो सकते हैं, आपकी sleeping कैसे बेटर हो सकती है। तो सबसे पहले तो थोड़ा सा डे टाइम, डे टाइम नैप्स को अवॉइड करें। बहुत लोग जो हैं वो दो तीन घंटे के लिए, चार घंटे के लिए सो जाते हैं। देखिए थोड़ा बहुत नैपिंग तो ठीक होती है, लेकिन हद से ज्यादा अगर आप नैप कर रहे हैं तो फिर ये सही नहीं है। बहुत टाइम के लिए, चार पांच घंटे के लिए, दो तीन घंटे के लिए अगर आप सो गए, बीस तीस मिनट एक घंटे के लिए आप सो जाइए दोपहर में, लेकिन हद से ज्यादा सो रहे हैं तो फिर रात में आपको अल्टीमेटली नींद आएगी ही नहीं और फिर आप परेशान रहेंगे। और मैंने बताया ना कि ये होता क्या है कि ये आ-, आपके आदत पड़ जाती है। हमारे एक इंटरनल क्लॉक फिट है, मतलब अगर हम दोपहर में तीन बजे सो रहे हैं तो हमको उसी समय नींद आएगी। इसको थोड़ा सा चेंज करें। पावर नैप्स बेनिफिशियल होती हैं, लेकिन तीन चार घंटे के लिए सोना, आधे घंटे के लिए सोना, इट्स नॉट गुड, ये आपको इफेक्ट करने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन बनाएं। देखिए मैं आपको बताता हूं, मैं सुबह छह बजे उठता हूं और साढ़े नौ बजे मैं बेड पे सोने चला जाता हूं। सुबह छह बजे क्या, साढ़े छ-, अ, नहीं, साढ़े पांच बजे तक उठ जाता हूं। साढ़े पांच मतलब छह बजे तक मैं बेड से बाहर होता हूं, तो मैं एक प्रॉपर नींद लेता हूं। उससे होता क्या है कि मेरी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है और जल्दी उठता हूं तो मेरे पास वक्त भी ज्यादा रहता है।
डिसिप्लिन लाएं। लोगों की लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, लोग परेशान रहते हैं जिसकी वजह से वो सो नहीं पाते, लेकिन ये प्रॉब्लम्स आप ही सही कर सकते हैं। और इसका सबसे पहला तरीका है कि आप प्रॉपर डिसिप्लिन में रहें। कोशिश करें कि जल्दी खाना खा लें, सात आठ बजे तक, आठ से ज्यादा नहीं, इससे पहले आपका डिनर हो जाना चाहिए। अगर आप हैवी भी खा रहे हैं तब भी थोड़ा सा पहले ही खाएं। अगर आपको एक डेढ़ घंटे बाद नींद आती है तो कोशिश करें एक घंटे पहले बेड में जाए, एक घंटे पहले बेड में जाइए। कंसिस्टेंसी, आप अपनी दिमाग की क्लॉक को प्रोग्राम करिए। दो तीन दिन आप आठ बजे, सॉरी दस बजे तक सोने की कोशिश करिए। चलो ग्यारह बजे सो जाओ, ग्यारह बजे तक सोने की कोशिश करो, और ग्यारह बजे तक तो सो ही जाने, लास्ट टाइम है। तीन चार दिन बाद क्या होगा, अपने आप आपको ग्यारह बजे नींद आ जाएगी और सुबह जल्दी उठो। कुछ लोग करते क्या हैं कि लोग एक दो बजे सोते हैं और सुबह पांच बजे उठ जाते हैं, वो भी बहुत खतरनाक है, तीन चार घंटे की। हालांकि ये डिपेंड करता है कि अगर देखिए, आप जरूरी नहीं है कि आप बहुत कम देर के लिए सो रहे हैं तो आप बहुत परेशान रहेंगे, बहुत थके हुए रहेंगे। हो सकता है कम देर में आपको बहुत बढ़िया नींद आ गई हो, लेकिन ऐसा बहुत कम होता है, बहुत कम केसेस में मैंने देखा है कि ऐसा होता है। ज्यादातर क्या होता है, जब इंसान कम सोता है तो प्रॉब्लम झेलता ही झेलता है। तो कोशिश करिए थोड़ा सा पांच छह घंटे सोए, बढ़िया। वैसे तो आइडियल आठ घंटे तो सो ही सोए, लेकिन पांच छह घंटे सोए जिनको प्रॉब्लम है। ग्यारह बजे लास्ट है, ग्यारह बजे से लेकर पांच या साढ़े पांच बजे तक या छह बजे तक भी सो रहे तो बढ़िया है। तो अगर आप ग्यारह बजे सोते हैं तो दस बजे चले जाइए, एक घंटा पहले जाइए बेड पे। अच्छा, बेड के लिए देखिए, बेड के लिए आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है ना कि आपके बेडरूम का एनवायरनमेंट कैसा है। बहुत लोग बेडरूम के एनवायरनमेंट के वजह से भी नहीं सो पाते हैं। तो आप ऐसा करिए कि स्लीप इंड्यूसिंग एनवायरनमेंट, आप अपने बेडरूम को ऑप्टिमाइज करिए। अब आप ये कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले तो कई बार गद्दे ऐसे होते हैं कि यार बड़े ऊबड़ खाबड़ होते हैं, कभी दिक्कत रहती है इधर उधर पलटने में, प्रॉब्लम होती है। तो आप ऐसा गद्दा लो, ऐसी पिलो या मैट्रेस लो जो बहुत ही आरामदायक हो। होटल में देखिए, होटल में जाइए, जैसे ही जाएंगे सो जाएंगे, जैसे ही लेटते हैं। क्यों? बहुत ही हाई परफॉर्मेंस मैट्रेस होती है। फिर आपकी बेडशीट तो नहीं गंदी है। अब अगर शीट्स और ब्लैंकेट्स आपकी गंदी है तो क्या आपको नींद आएगी? नहीं आएगी। आपके सबकॉन्शियस माइंड में चलता रहेगा, परेशान रहेंगे आप। तो अच्छे से झाड़ लो बिस्तर। फिर लाइट को कोशिश करो कि कहीं से लाइट रहा, अंधेरा कर दो, अंधेरा कर दो, लाइट आएगी तो सो नहीं पाओगे। तो पहले तो कहते हैं ना कि युद्ध में, हालांकि कोई सोना कोई युद्ध नहीं है, लेकिन कहते हैं ना युद्ध में जब जाते तो तैयारी करके जाते, तो सोने जाओ तो तैयारी करके जाओ। लाइट डिस्ट्रप्शन नहीं होना चाहिए, लाइट डिस्ट्रप्शन हो रहा है तो प्रॉब्लम होगी।
कभी एकदम से लाइट जल गई तो मूड खराब हो जाता है। तो कोशिश करो कि जो तुम्हारा रूम है वो अंधेरा, उसमें पूरा कर्टन वर्टन लगे हो बढ़िया से, पर्दे वर्दे। पर्दे देखो, एक तो एक और चीज है ना, पर्दे जरूर लगाओ अपने कमरे में, क्योंकि उससे क्या होता है तो बाहर की गर्मी भी नहीं आएगी, पर्दों से गर्मी कम हो जाती है और गर्मी में तो बिल्कुल नींद नहीं आती। अभी मैं उसका भी बताऊंगा। उसके बाद कोशिश करो कि शांति हो, शोर ना मचे, घड़ी की टिक टिक भी ना हो, बिल्कुल शांत रहो, एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर हो। और उसके बाद अपने पलंग पे जाओ लेटने, बढ़िया मैट्रेस, पिलो बढ़िया, अब लेट गए। कोशिश करो कि आ, बहुत सारे रूम फ्रेशनर्स आते हैं वो लगा लो। मच्छर आ रहे हैं, मच्छरों की प्रॉब्लम होती है, मच्छरदानी लगा लो, बेस्ट है। मॉर्टिन वॉर्टिन मत लगाया करो, बहुत नुकसान करती है। हिट डाल दिया करो, लेकिन हिट कब डाला करो, सब क्लोज कर दो पूरा अपना रूम, एक दो घंटे पहले हिट डाल लो जहां जहां मच्छर है, और उसके बाद सोने जाओ। लेकिन बेस्ट ये रहता है कि मच्छरदानी लगा लो। अब मच्छरदानी को लोगों में प्रॉब्लम होती है, अरे यार ऐसा लगता है कि बंधे हुए, अरे यार तो मच्छरदानी थोड़ी ऊंची लगाओ ना, ऊंची लगाओ मच्छरदानी। किसने कहा है कि एकदम दब के ही रहो या एकदम ऐसा लगता है पिंजरे में बंद हो गए हैं, तो किसने कहा है कि बिल्कुल कंजेस्टेड मच्छरदानी लगाओ, ऊंची लगाओ मच्छरदानी। अब बात आती है टेम्परेचर की। टेम्परेचर सबसे इंपॉर्टेंट होता है। गर्मी होगी तो सो नहीं पाओगे, और सर्दी, बहुत ज्यादा सर्दी होगी तो भी सो नहीं पाओगे। सर्दियों में प्रॉब्लम नहीं होती क्योंकि आपके पास रजाई होती है, तो रजाई में एक बार घुस गए तो सो जाओगे ज्यादातर के साथ ही, लेकिन गर्मियों में प्रॉब्लम होती है। अब सर्दियां तो तीन चार महीने ही होती है, बाकी तो आपको गर्मी झेलनी है। अब बेस्ट है एसी लगवा लो। एसी वालों को अच्छी नींद आती है, हो सकता वैसे जरूरी नहीं है, बहुत लोगों को नहीं भी आती है, लेकिन एसी क्या करता है, आप उसको टेम्परेचर से कंट्रोल कर सकते हैं। बीस से बाईस डिग्री सेल्सियस बेस्ट होता है। बेडरूम टेम्परेचर जो है वो आपका बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए और बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। ज्यादा होगा तो नहीं नींद आएगी, कम होगा तो भी नहीं नींद आएगी, ठंडी लगेगी। तो कोशिश करो कि बेडरूम के टेम्परेचर को बीस तक आप क्या करो कि उसको एडजस्ट करो, बीस से बाईस तक आप एडजस्ट करो, और उसके बाद आप अपने इस टेम्परेचर पे जब सोने जाओगे तो आसानी से सो जाओगे। सत्तर डिग्री फ़ारेनहाइट होता है ना बीस डिग्री सेल्सियस, क्योंकि टेम्परेचर आप, आपकी बॉडी का भी टेम्परेचर है और आपकी बॉडी का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से कोऑर्डिनेट करना चाहिए, मतलब सिंक्रोनाइज होना चाहिए। तो ज्यादा टेम्परेचर होगा तो नींद ही नहीं आएगी। तो इसीलिए बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से बीस से बाईस पे रख लो, बेस्ट आइडियल टेम्परेचर होता है। फिर देखो कैसे नींद नहीं आती है। लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि बहुत लोगों क्या, क्या मैक्सिमम लोगों क्या एसी तो है नहीं, तो क्या करें हम? कूलर अच्छा ले लो, कूलर तो ले सकते हो ना, कूलर ले लो। आजकल तो बहुत सस्ते सस्ते बढ़िया बढ़िया कूलर आ गए, कूलर ले लो, कूलर में सो जाओ। अब लाइट चली जाती है तो उसका तो यार कोई सोल्यूशन ही नहीं है, लेकिन एक बार आप सो गए जल्दी तो फिर, आ, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हालांकि लाइट चली जाए तो इन्वर्टर लगवा लो, पंखा तो चलता ही रहेगा, ये आप कर सकते हो।
तो अपने एनवायरनमेंट को जो है वो ऑप्टिमाइज करो। ये तो मैं बता ही चुका हूं, don't eat late in the evening. इससे करने से आपकी स्लीप अच्छी हो सकती है। उसके बाद दोस्तों क्या होते हैं, क्या कर सकते हैं हम? तीसरी चीज, आपका स्लीप शेड्यूल कैसा हो, फिक्स्ड वेकअप टाइम। मैंने बताया ना, अपने आप को डिसिप्लिन में ले आओ, अपने आप को प्रॉपर डिसिप्लिन में ले आओ। वेकअप टाइम जो है आपका उठने का समय फिक्स होना चाहिए कि मुझे छह बजे उठना है और रात को ग्यारह बजे सोने जाना है, ठीक है। नैपिंग आपको करनी नहीं है। शेड्यूल जो है, मतलब एक घंटे में कोशिश करो कि जैसे बेड पे जाओ वैसे ही नींद आ जाए, लेकिन बहुत लोगों को नींद नहीं आती है तो एक घंटे पहले सोने चले जाओ, उससे नींद आ जाती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हम आते हैं, नींद का मेन कारण दिमाग। दिमाग इतना उथल पुथल मचाता है कि हमको नींद आती ही नहीं। सबसे पहले तो अपने दिमाग को रिलैक्स करो। अब रिलैक्स करने का तरीका क्या है? बहुत लोग अपने साथ मोबाइल लेके सोते हैं। अब आप देखो कितनी सारी आप ये चीजें करते हो तो इसीलिए आपको नींद नहीं आ रही है। बहुत सारे लोग अपना मोबाइल, वो मत करो, मोबाइल बिल्कुल दूर रख दो। सोने से डेढ़ दो घंटा पहले, या कोशिश करो एक घंटा पहले, बहुत डेढ़ दो घंटा चलो बहुत हो गया लोगों के लिए, एक घंटा पहले मोबाइल को बिल्कुल दूर रख दो। शाम को एक टाइम बना लो, जब घर आओ, अगर आप दस बजे सोते हो तो साढ़े आठ, खाना ना खा लिया बढ़िया, साढ़े आठ से दस बजे तक या नौ बजे तक, साढ़े आठ से नौ या साढ़े नौ बजे तक ये फिगर कर लो कि आज मुझे क्या टेंशन रही और कल मुझे क्या करना है, बस इतना करना है। जो तुम रात में सोचोगे ना, टाइम निकाल के थोड़ा अपने से बात करके उसको पहले ही सोच लो और कल का कल पे छोड़ दो, जो हो गया सो हो गया, कल का दिन बहुत बढ़िया होगा। उसके लिए मेडिटेशन बहुत बढ़िया होता है, रिलैक्सेशन टेक्निक बहुत बढ़िया होती है। देखो नींद जो है ना वो खुद से आती है। नींद एक ऐसी चीज है जो आप अगर आप बोल, बोलोगे कि मुझे सोना है सोना है तो वो नहीं होगा, वो अपने आप ही आएगी। तो नींद खुद से ही आएगी। तो जबरदस्ती ये फोकस मत करो कि मुझे सोना है सोना है, फोकस बस करो कि तुम कैसे अपने आप को रिलैक्स कर सकते हो। तो रिलैक्स करने का यह तरीका है कि जो भी डिजिटल डिवाइस है उसको दूर रख दो, ज्यादा उसमें इंडल्ज ना हो एक घंटे पहले, और सोच लो कल क्या करना है, पूरा दिन कैसा रहा, सब सॉर्ट आउट कर लो सोने से जाने से पहले। बहुत लोग ये भी रिकमेंड करते हैं कि एक गुनगुने पानी से बात ले लो, बिल्कुल सही है, फायदा करती है। गुनगुने पानी से नहाना भी फायदा करती है, लेकिन बहुत लोग नहीं नहाते हैं, हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता। अगर आप गुनगुने पानी से नहा रहे हो तो अच्छी बात है, मैं खुद गुनगुने पानी से नहीं नहाता हूं सोने से पहले, तो बहुत लोग नहीं भी करते हैं। तो अगर आप नहीं कर रहे हो तो सबसे पहले तो आपको डिजिटल डिवाइस बिल्कुल दूर रख देने हैं। आधा एक घंटे आपने फिगर आउट कर लिया कि ठीक है मुझे इतनी टेंशन थी, कल ये करना है, क्योंकि रात में ये सब चलता रहता है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम थी, कल सुलझा लूंगा जब सुबह उठूंगा, ये सब एक घंटा पहले एकदम छोड़ दो ये सब, और उसके बाद अपने आप को रिलैक्स करना शुरू करो। रिलैक्स जो है अपनी पलकों से करो, पहले अपने चेहरे पे, पलकों पे एकदम रिलैक्स, एक एक मसल को रिलैक्स करो। अपने, तुमने चेहरे को रिलैक्स किया, आंखों को रिलैक्स किया, उसके बाद हाथों को रिलैक्स करो, बहुत ही हल्का छोड़ दो। कोशिश करो, एकदम सोचो कि मेरी जो सांसें हैं, मेरी जो ब्रीथ है, ठीक है, मेरी एनर्जी एक एक बॉडी पार्ट्स में जा रही है, हाथ रिलैक्स हो रहे हैं। फिर अपने आप को एक एक बॉडी को रिलैक्स करते हुए नीचे तक जाओ, पैरों को रिलैक्स करो और अल्टीमेटली पूरी बॉडी को रिलैक्स कर दो। इतने में ही नींद आ जाएगी। और अगर इतने में नहीं आ रही है तो कंट्रोल ब्रीदिंग करो, कंट्रोल ब्रीदिंग, अच्छे से आराम से सांस अंदर लो, बाहर निकालो, अंदर लो, अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करो। और हो सके तो मेडिटेट कर लो, उसी वक्त मेडिटेट कर लो। सोने से बढ़िया तो होता ही नहीं है मेडिटेट करना। मेडिटेट करते करते ही सो जाओगे। ओम ओम जपो और 10-12 बार ओम करोगे, 13वीं बार में नींद आ जाएगी, इससे पहले ही आ जाएगी, क्योंकि आपके थॉट जीरो हो जाएंगे। थॉट्स जीरो हो गए, क्योंकि नींद क्यों नहीं आती? थॉट्स चलते रहते, कंटिन्यूअसली थॉट्स चलते रहते हैं, जिसकी वजह से हमको नींद नहीं आती है। एक और चीज यह है कि लोग सो नहीं पाते तो बेड से उठ जाते हैं और टाइम देखते हैं। टाइम मत देखो बिल्कुल भी, टाइम देखोगे तो और परेशान होगे और नींद नहीं आएगी। टाइम को देखो ही नहीं रात में उठने, जब रात में उठ भी जाओ तो टाइम को देखने की कोई जरूरत नहीं है। अच्छा, रात में उठने भी लोग टॉयलेट के लिए उठ जाते हैं। अब ऐसा देखो, इसको भी अवॉइड कर सकते हो। कोशिश करो कि ज्यादा पानी मत पियो। पानी पियोगे तो अगर रात में बाथरूम जाना है तो प्रॉब्लम होगी, डिसरप्ट होगी आपकी नींद। तो कोशिश करो कि पानी कम पियो। और अगर आप उठ भी रहे हो तो टाइम मत देखो, सो नहीं पा रहे हो तो टाइम मत देखो, बस अपने आप को रिलैक्स करो। सोचो नींद नहीं आ रही है, सोचो, एक मैकेनिज्म बनाओ। पूरी दुनिया खत्म हो रही है, तुम आसानी से अपने बेड पे लेटे हुए हो, ये बेड तुम्हारा सब कुछ है, तुमको कोई फर्क नहीं पड़ता। या जहां पे भी तुमको जो चीज तुमको सबसे ज्यादा रिलैक्स करती है। कुछ लोगों को बीच पे सोचना पड़ा, अच्छा लगता है कि मैं बीच पे हूं, हल्की हल्की धूप है और मैं एकदम रिलैक्स कर रहा हूं, शांति है। कुछ लोगों को पेड़ के नीचे बैठा हुआ हूं, शाम है, इस तरीके से जाओ, जो चीज तुमको रिलैक्स करे वो सोचो और आसानी से सो जाओगे। काउंटिंग भी कुछ लोग करते हैं, वो भी ठीक है। तो ये कुछ आइडियाज हैं जो आप सोने, जब सोने जाओ तो ये सब आप इंप्लीमेंट कर सकते हो। एक और इसमें चीज होती है कि कोई, देखो हमारे जो फोन है, लैपटॉप से ब्लू लाइट निकलती है, तो ब्लू लाइट एक्सपोजर को कम करो। ब्लू लाइट आपकी स्लीप को क्या करेगी, दिक्कत करेगी। और जो भी ब्राइटनेस है वो सुबह ही ले लो, जितनी भी सनलाइट है वो सुबह ही सुबह ले लो, मतलब पूरा दिन भर ले लो। रात में बिल्कुल शांत रह के तुमको काम करना है।
समझ गए? ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट टेक्निक है। अगर ये आप करोगे तो वाकई में इसमें से एक ना एक टेक्निक तो 110% काम करेगी। वैसे ये सारी टेक्निक्स काम कर, मतलब टेक्निक क्या, ये तो सब प्रोसेस है, ये एक पूरा प्रोसेस है। अच्छा, वर्कआउट का मैंने नहीं बताया। देखो, वर्कआउट 3-4 घंटे पहले करो, कोशिश करो कि अगर 10 बजे सोने जा रहे हो तो 5 बजे के बाद वर्कआउट मत करो, 5 बजे तक अपने वर्कआउट निपटा लो। तो चार पांच घंटे, चार पांच घंटे क्या, तीन, तीन घंटे पहले तो मतलब 3 घंटे अगर सोने जा रहे हो तो 3-4 घंटे पहले ही वर्कआउट अपना पूरा निपटा लो, तो वरना फिर प्रॉब्लम होगी, वर्कआउट भी दिक्कत करते हैं। ये एक प्रोसेस था पूरा। अब आप देखिए, इसमें फिगर आउट करिए कि आप इसमें से क्या-क्या करते हैं। जो जो कर रहे हो आज ही से करना बंद कर दो, बहुत अच्छे से नींद आएगी। और उसके बावजूद अगर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो तो फिर डॉक्टर को दिखाओ, फिर तो कोई, क्योंकि इस 99% लोगों को ये सब करने से नींद आ जाएगी, और अगर नहीं हो रहा है तो फिर it's time to see a doctor, और उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। कल हम बात करेंगे अर्बनाइजेशन की। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.